आज मैं लाई हूँ इससे इजी मिठाई आपने कभी नहीं बनाई होगी और ना ही खाई होगी। बहुत ही टेस्टी होती है बनाने में, बिल्कुल आसान, दो इंग्रेडिएंट पनीर और चीनी से बनाई है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है इसके लिए मैंने 250 ग्राम पनीर ले लिया है। इसको देखिए इस तरीके से स्क्वायर शेप में छोटा छोटा पीसेस में कट कर लिया है और आधा आधा इंच की मोटाई रखनी है। इससे पतला हम इसको नहीं करेंगे, इससे आप मोटा रख सकते हैं, पतला नहीं करेंगे। तो इस तरीके से कर लेना है। अब गैस पे रख दी है कढ़ाई और गैस को ऑन कर देंगे और उसमें डाल देंगे एक कटोरी चीनी, ये डाल देते हैं। और चीनी डालने के बाद चीनी का जितनी भी हम चीनी यूज़ करेंगे इससे तीन गुना जो है पानी डालना है। तो तीन कटोरी मैंने पानी डाला है, ये देखिए, क्योंकि हमें इसकी एकदम पतला सिरप चाहिए, इसमें ही हमें पनीर को पकाना है, इसलिए हम तीन गुना पानी डालेंगे। एक चम्मच डालेंगे देसी घी, डाल के मिला लेते हैं और डालेंगे दो से तीन इलायची। चाहे तो आप रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं, जिस चीज़ का आपको फ्लेवर या टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है वो आप इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद में जो पनीर हमने कट करके रखे थे वो डाल देंगे। एक बार इस तरीके से चला लेंगे हल्के हाथों से बिल्कुल। अब इसे कवर कर देंगे और 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे ढककर पकाएंगे ताकि पनीर जो है वो हमारा पक जाए, उसका कच्चापन जो है चला जाए। ये देखिए ढक देना है और 10 मिनट के लिए जो है इसको कुक करना है ढककर इस तरीके से। 10 मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा लेते हैं हम और आप देखेंगे पनीर जो है एकदम हमारा पहले से सॉफ्ट हो चुका है। ये देखिए, और थोड़ा देखने में भी बड़ा लग रहा है, पहले से जो पीसेस हमने कट करे तो उससे बड़े लग रहे हैं, तो इसलिए पीसेस को थोड़ा छोटा ही कट करेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। अब इस तरीके से खुला छोड़ देंगे और हाई फ्लेम पे गैस को कर देंगे और जब तक इसे पकाना है जब तक ये चाशनी जो है एकदम हमारी ड्राई नहीं हो जाती, तो कम से कम हाई फ्लेम पे 20 से 25 मिनट में जो है चाशनी हमारी पक्के हो जाएगी तैयार। कम से कम दो तार की चाशनी जो है हमें इसे बनानी है ताकि पनीर के ऊपर अच्छे से कोटिंग हो जाए। तो ये देखिए अच्छा कलर चेंज हो चुका है, चाशनी हमारी तैयार हो गई है। गैस को बंद कर देंगे और इसको जो पनीर को है वो हम निकाल लेंगे चाशनी में से, तो इसमें नहीं छोड़ना है, पनीर को निकाल लेंगे। और ये हमारी पनीर और चीनी की बहुत ही टेस्टी वाली मिठाई हो गई है तैयार। तो मस्ट ट्राई recipe है, बहुत इजी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अंदर बाहर से क्रंची होती है और अंदर से सॉफ्ट। और recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी करिएगा।